नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel spread happiness. खुशियाँ फैलाते रहो, गम को भगाते रहो। स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम एक्सेल की दूसरी क्लास लेंगे। आज हमारा सेकंड डे है, हम दूसरी क्लास लेंगे पार्ट सेकंड। उम्मीद करते हैं आपने पार्ट वन देखा होगा, जिसमें हमने एक्सेल की बेसिक जानकारी आपके साथ शेयर की है। एक्सेल के पार्ट वन में हमने यहाँ पर ऑफिस बटन, हमारा title bar, menu bar, ribbon, tab की, उसके बाद में यहाँ पे सेल, कॉलम और ये रो, यहाँ पे सीट को कैसे ऐड करना, सीट को यहाँ से कैसे डिलीट करना, ये सारी चीज़ें सीखी थी। आज हम सीखेंगे एक्सेल कैसे काम करता है। ठीक है, आइए शुरू करते हैं अपनी सेकंड क्लास एक्सेल की, एक्सेल करता कैसे है। इस वीडियो में हम एक्सेल की बहुत ही बेसिक से जानकारियाँ सीखेंगे, क्योंकि कहते भी हैं कि अगर एक्सेल की बेसिक से जानकारियाँ अगर आपको आती हैं तो ही आप एक्सेल में आगे आपको इंटरेस्ट भी आएगा और आप आगे भी बढ़ेंगे। ऐसा कहते हैं ना कि किसी भी चीज़ के लिए ज़रूरी है कि उसकी नींव मजबूत होना। ये समझ लीजिए कि आज की वीडियो हम एक्सेल की नींव ही रखने वाले हैं। जितनी नींव आपकी मजबूत होगी उतना ही पक्का आपका बुनियाद होगी। चलिए शुरू करते हैं आज हम एक्सेल की बेसिक सी जानकारियों के साथ अपनी आज की क्लास। चलिए सबसे पहले हम एक्सेल को यहाँ पे खोल लेते हैं। विंडो के साथ आर बटन को हम प्रेस करते हैं तो यहाँ पे हमारी जो एक की है वो ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमें एक्सेल ऑलरेडी टाइप किया हुआ है, जिस पे हम एंटर करते हैं तो हमारे यहाँ पे एक्सेल की सीट खुल जाती है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक्सेल को थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, ये आपको दिखाने के लिए। देखिएगा मैंने एक्सेल को यहाँ से जूम किया है, आप यहाँ से एक्सेल की सीट को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा किया है ताकि आपको बहुत अच्छे से चीज़ों को समझ में आ सके। मैं आपको बता दूं कि जो एक्सेल की सीट होती है, एक्सेल जो सॉफ्टवेयर होता है बहुत ही स्मार्ट सॉफ्टवेयर होता है। इसमें आप थोड़ा सा हिंट अगर एक्सेल को देते हैं तो एक्सेल ऑलरेडी समझ जाता है कि आगे आपको किस प्रकार का डाटाबेस चाहिए, वो आपको वैसा ही डाटा वहाँ पर उपलब्ध करा देता है। देखिए आइए समझते हैं कैसे। देखिए सबसे पहले हम एक्सेल में यहाँ पर सीखेंगे कि हाँ, यहाँ पे जो रो और कॉलम है उनकी साइज़ को हम कैसे घटा या बढ़ा सकते हैं। क्योंकि जब हम शुरू में जब किसी भी सीट पे काम करते हैं और हमें काम दिया जाता है, जैसे मान लीजिए डाटा थोड़ा सा ज़्यादा है, वो कॉलम में एडजस्ट नहीं हो रहा है, उसकी लंबाई या चौड़ाई को हमें बढ़ाना है घटाना है, तो हम कैसे बढ़ाएंगे या घटाएंगे। तो उसके लिए जब स्टार्टिंग करते हैं तो हमें समझ नहीं आता है कैसे करें, लेकिन जब हमें कोई चीज़ आती है तो बड़े कॉन्फिडेंस से हम उसको करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम कॉलम और रो जो है उनकी लंबाई और चौड़ाई को कैसे बढ़ाते और घटाते हैं वो सीखेंगे।
सबसे पहले हम कॉलम की लंबाई को बढ़ाते हैं। देखिए ये हमारा कर्सर है ना, कर्सर को जब हम यहाँ पे बिल्कुल सेंटर में लाते हैं और इसको ड्रैग करते हैं लेफ़्ट बटन से, माउस के लेफ़्ट बटन से ड्रैग करते हैं, देखिए आप देखिए लंबाई बढ़ती जा रही है और ऐसे छोड़ देते हैं तो ये सारा का सारा आपने जो देखा कुछ सेम हो गया है, बड़ा हो गया है, चौड़ा हो गया है। सेम इसी तरीके से अगर इसको कम करना चाहें तो इसको हम कैसे भी करके ड्रैग करके इसको वापस से उसकी पोजीशन में ला सकते हैं। तो कर्सर की हेल्प से हम यहाँ पे सेंटर पे लाके इसकी लंबाई को बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। अगर आप एक से ज़्यादा कॉलम को सेम लंबाई में या चौड़ाई में आप करना चाहते हैं तो यहाँ पे कर्सर को रख के शिफ्ट बटन के साथ इसका यूज़ करेंगे। आप मान लीजिए एक से ज़्यादा कॉलम की लंबाई को बढ़ाना है तो हम सिर्फ शिफ्ट बटन के साथ माउस पॉइंटर को करते जाएंगे। देखिएगा ये कर लिया हमने। अब इतने सारे कॉलम की लंबाई आप जितना भी चाहे उतना ड्रैग करते हैं सेम बढ़ जाएगी। ये देखिएगा ये हमारा बढ़ चुका है यहाँ पर। और इसमें भी अंडो रीडो सेम काम करता है। हम वापस से इसमें अंडो रीडो की मदद से वापस से अपने पेज पर आ जाएंगे। देखिएगा वापस से सेम पोजीशन पे आने से मेरा माउस कर्सर देखिएगा ऊपर जा रहे हैं। यहाँ पर हम वापस से अंडो करेंगे। अंडो करने पे हमारी सेम पोजीशन हमें मिल जाएगी जिस पर हम काम कर रहे थे। अब हम इसी तरीके से रो की चौड़ाई को कैसे बढ़ाएंगे, सेम इसी तरीके से जो हमारा माउस पॉइंटर है उसको हम इस लाइन पे लेके जाएंगे सेंटर पे, और जितना लेफ्ट बटन से जितना भी आपको चौड़ाई करनी है उतना ड्रैग करते जाइए। आप देखते जा रहे हैं ऊपर चार से पाँच नंबर के बीच में कितना गैप होता जा रहा है। जितना भी हम इसको ड्रैग ऊपर नीचे करेंगे उतनी उसकी चौड़ाई बढ़ती जाएगी। ये देखिएगा चार से पाँच नंबर के कॉलम के बीच में हमारा जो गैप है वो कितना ज़्यादा दिख रहा है। इसी तरीके से इसको वापस कम करने के लिए ऐसे कर सकते हैं, या फिर हम वापस से अंडो पे क्लिक करेंगे तो हमारी वापस से पुरानी सीट आ जाएगी। तो आपने देखा है कैसे हम कॉलम और रो की लंबाई और चौड़ाई को घटा बढ़ा सकते हैं। अब ठीक इसी तरीके से अगर मुझे एक से ज़्यादा रो को ऊपर या नीचे करनी है तो सबसे पहले हम किसी भी पॉइंट के सिलेक्शन पे जाएंगे। उसके अलावा माउस के लेफ़्ट बटन से आप उतनी रो सेलेक्ट कर लीजिए जिसको कम या ज़्यादा करना है। देखिएगा माउस के लेफ़्ट बटन से आप जब क्लिक करेंगे तो ये नीचे ऊपर हो रहा है और इतना आप यहाँ पे छोड़ देंगे। अब यहाँ पर आपने देखा सात से लेकर सत्रह तक की रो को हमने सेलेक्ट कर लिया है। इसको हम चाहें तो इसकी चौड़ाई को बढ़ा भी सकते हैं। ये सारे रो में काम करेगा। ये देखिए सारे रो इसके बराबर से काम कर रहे हैं, सारे में जो लंबाई और चौड़ाई वो सेम हो गई है। अब हम क्या करते हैं, अगर इसी तरीके से अगर हम इसको मान लीजिए आपको कम करना है तो ये सिलेक्शन जो हमारा सात से सत्रह है, इसके किसी भी किसी भी रो के बीच में से आपको यहाँ सेलेक्ट करना है और कर्सर को कितने, जितने कम करना है आपको रो की चौड़ाई उतनी कर सकते हैं। सारे जितना सेलेक्ट किया हुआ एरिया है उतने सब में ये अप्लाई होगा। ये देखिएगा, मैंने एक रो को सिलेक्ट किया है, उसकी लंबाई, उसकी चौड़ाई को कम किया है, ये सारे रो में ये दिख रहा है। सेम इस तरीके से आप कॉलम को और रो को घटा या बढ़ा सकते हैं। वापस से हम यहाँ पे ये देखिए ऑफिस बटन के जस्ट बाजू में हमें अंडो रीडो का बटन मिल जाएगा। अंडो करके हम वापस से सेम पोजीशन में आ जाएंगे। ये देखिएगा, हम अपनी वापस से इसी सीट पे आ गए जिस पर हम काम कर रहे थे, जिस पे हमने कॉलम को घटाना और रो को घटाना या बढ़ाना सीखा था। देखिएगा, अब आगे जो आपको ये बॉक्स बॉक्स दिख रहे हैं, ये होता है सेल। मैं पहले भी बता चुकी हूँ, किसी भी कॉलम और रो के जो कटान बिंदु होता है, जहाँ पर एक कटते वहाँ पे जो बॉक्स बनता है उसको बोलते हैं सेल। सेल में हम अलग-अलग डाटा एंट्री का काम करते रहते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के नंबर की एंट्री कर सकते हैं हम, न्यूमेरिक होता है, अल्फ़ाबेटिकल होती है, किसी भी प्रकार की डाटा एंट्री अलग-अलग सेल में करते हैं। तो सेल आपको समझ में आ गया, रो और कॉलम के बीच की जो कट, कटान बिंदु होती है, देखिएगा यहाँ से ये कॉलम जा रहा है, यहाँ से रो जा रहा है, इसकी जो कटान बिंदु है उस पर जहाँ क्लिक करते हैं उसको सेल कहते हैं। देखिए सेल सारे हैं, पर जहाँ पे ये ब्लैक ब्लैक आपको काले कलर की पट्टी दिखेगी, ये होगा एक्टिव सेल जिसको हमने सेलेक्ट किया है। आप कोई भी डाटा एंट्री करेंगे तो सबसे पहले ये इसमें जाएगा। अब देखिएगा यहाँ पर मैंने अगर लिखा है कि स्प्रेड, ठीक है, मेरे चैनल का नाम है स्प्रेड हैप्पीनेस। उसके अलावा मैं किसी और सेल में जाती हूँ और वापस से मुझे लगा कि इसमें मुझे स्प्रेड हैप्पीनेस लिखना था और वापस से मैं सेल में आती हूँ और जैसे ही स्प्रेड के आगे मैं हैप्पीनेस लिखने के लिए एच प्रेस करती हूँ, आप देखिएगा स्प्रेड मिट जाता है। उसका कारण ये होता है कि जब तक हम दूसरी सेल में आते हैं और जब वापस इस सेल में कुछ भी एडिट करते हैं तो उसकी एक छोटी सी ट्रिक होती है। अगर आप डायरेक्ट करेंगे तो पहला लिखा हुआ जो भी डाटा होगा वो मिट जाएगा। यहाँ पर क्या होता है, स्प्रेड, ये देखिए मैंने स्प्रेड लिखा है और मैं वापस से आ गई। अब इसमें स्प्रेड के बाजू में अगर मुझे हैप्पीनेस भी लिखना है तो मुझे यहाँ पे माउस से यहाँ पे डबल क्लिक करना पड़ेगा। डबल क्लिक करने पे आपने देखना यहाँ पे माउस पॉइंटर जो है वो एक्टिवेट हो गया है। अब मैं यहाँ पे कुछ भी लिख दूँ वो वहाँ पे मिटेगा नहीं। ये देखिएगा, और मैं एंटर करती हूँ, वापस से मेरा स्प्रेड हैप्पीनेस यहाँ पे शो करता है। ऐसा नहीं है कि आपको हर बार एक शब्द लिखने के बाद में वापस से आके डबल क्लिक करना पड़ेगा फिर दूसरा शब्द लिखेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप एक ही बार में लिखते हैं, जैसे आपने एक ही बार में लिखा स्प्रेड, जब तक ये माउस पे कर्सर वहीं पर ब्लिंक कर रहा है उसके साथ ही अगर आप आगे का कोई भी शब्द लिख देते हैं तो वो वहाँ पर लिखा जाता है। ये देखिएगा, ये यहाँ पर मिटा नहीं। इसका कारण ये होता है कि एक बार में आप जितने भी शब्द लिखते हैं वो नहीं मिटते हैं सेल में। अगर एंटर करने के बाद दोबारा आप उसी सेल में कुछ एडिटिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक छोटी सी ट्रिक अपनानी पड़ेगी। आपको डबल क्लिक करके उसको एक्टिवेट करना पड़ेगा और उसके आगे नई स्पेलिंग आप ऐड कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर देखेंगे जो हम लोगों ने स्प्रेड हैप्पीनेस लिखा था वो एक सेल में आ नहीं रहा है प्रॉपर, ये कहीं ना कहीं दूसरी सेल में भी जा रहा है। इसकी डाटा एंट्री हुई तो डी, डी कॉलम में रही है, लेकिन ये कहाँ पे भी दिख रहा है, ई पे दिख रहा है। तो इसको हम इसको एडजस्ट करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे जब ऊपर आप माउस पॉइंटर को लेके जाएंगे तो इनके बीच में एक प्लस जैसा साइन बनेगा। इससे आप किसी भी सेल को और रो को एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए अब हमारे पूरे एक ही कॉलम में वो दिख रही है। सेम इसी तरीके से हम आगे भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पे हमने कोई नंबर टाइप किया, मुझे लग रहा है ये स्पेस काफ़ी सफिशिएंट इस नंबर के लिए, तो मैं क्या करूँगी यहाँ पे इस सेल को यहाँ से कम या ज़्यादा कर सकती हूँ। ये देखिएगा, इस तरह से हम अपनी सीट का यूज़ कर सकते हैं अपनी इंटेलिजेंसी के द्वारा। कम या ज़्यादा, ज़्यादा स्पेस चाहिए ज़्यादा कर सकते हैं, कम चाहिए तो कम कर सकते हैं। इस तरह से हमारे सीट का क्या होगा, जो भी एक्स्ट्रा स्पेस है उसका बहुत अच्छा यूज़ होने लगता है। अब यहाँ पे हम अपने पॉइंटर को अगर बिना माउस के आपको यहाँ वहाँ लेफ़्ट राइट अप डाउन कहीं भी जाना है तो आपकी जो एरो की है उनके द्वारा आप यहाँ पर जा सकते हैं। देखिएगा एरो की से अप डाउन लेफ़्ट राइट, आप माउस पॉइंटर से तो आप डायरेक्ट जा सकते हैं कहीं भी, लेकिन अगर आपका किसी कंडीशन में आपका माउस काम नहीं कर रहा है तो आप कीबोर्ड से डायरेक्ट यहाँ पर इनका यूज़ करके भी पूरे सीट पे कहीं भी आप अपने डाटा एंट्री का काम कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे एक्सेल बहुत सारी चीज़ें ही अपने माइंड से ले लेता है, बहुत स्मार्ट होता है एक्सेल, उसको पता है कि हम क्या चाहते हैं, बस थोड़ा सा हिंट करना पड़ता है। देखिए किसी भी सेल में मैंने अगर क्लिक किया और मैंने यहाँ पे लिख दिया है S U N sun, down arrow button से हम नीचे आएगा और एम ओ एन मंथ मतलब संडे मंडे। अब हमने एक्सेल को हिंट कर दिया है कि भैया हमको यहाँ पे संडे से लेके मंडे और नीचे तक इसी तरीके से नंबर चाहिए, दिन के नाम चाहिए। अब हम पहली सो जो यहाँ पे सेल है उस पर क्लिक करेंगे और इसके कॉर्नर में हमारा प्लस का साइन बनेगा। अगर हम प्लस के साइन को लेफ़्ट ड्रैग करके नीचे माउस से यहाँ पर छोड़ देते, मान लीजिए इतने दिन हमको दिनों के नाम चाहिए इतने कॉलम में, और हम यहाँ पे छोड़ देते। आप कंटिन्यू देखना, Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday, वापस संडे मंडे, सारा देखिए हमने एक्सेल को कुछ भी नहीं बताया, बस थोड़ा सा हिंट किया था कि हमें संडे मंडे से लेके आगे इस तरीके से डेटा चाहिए। अगर हम यहाँ पे भी सेम, अगर हम मान लीजिए जनवरी फरवरी चाहिए तो हमने यहाँ पर कुछ भी नहीं, जनवरी एरो बटन से हम नीचे आएंगे और थोड़ा सा हिंट किया फरवरी के लिए, ठीक है। और हम वापस से जनवरी पे जाएंगे, यहाँ पर जहाँ पर ये प्लस का साइन बना है, देखिए पहले सेल सेल के जो एक पॉइंट दिख रहा है छोटा सा ब्लैक सा, उस पर जाके हम प्लस का साइन बनेगा और वहाँ से इसको यहाँ तक ड्रैग करना है। जितना भी आप चाहें, जितने भी महीने के नाम, जितने महीने तक आप नाम चाहें उतना कर सकते हैं। और जैसे ही हम इसे छोड़ते हैं आप देखेंगे जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल कंटिन्यू। हमने एक्सेल को सिर्फ थोड़ा सा हिंट किया था, दो महीनों के नाम बताया था, बाकी उसने ऑटोमेटिक ही ले ली। इस तरीके से एक्सेल हमारी बहुत सारी हेल्प करता है, हमें बहुत सारी टाइपिंग से बचाता है, बहुत सारे डेटा को वो अपनी इंटेलिजेंसी के आधार पर यहाँ पे वो फीड कर देता है। तो देखिए एक्सेल में काम करना बहुत टफ नहीं है, हमें बहुत सारा एफर्ट नहीं करना पड़ता है, बस थोड़ी सी जो इसकी ट्रिक्स हैं वो हमें याद रखनी पड़ती हैं। ठीक इसी तरीके से अगर आपने एक्सेल को ये हिंट दिया है कि हम मुझे ये संडे मंडे है मुझे फुल चाहिए, फुल मतलब पूरी स्पेलिंग चाहिए, तो आपको एक या दो स्पेलिंग पूरी टाइप करनी पड़ेगी। जैसे S U N D A Y Sunday, drop button से हम नीचे आएंगे, M O N D A Y Monday, हम नीचे आ गए। देखिए अब हमने पूरी स्पेलिंग यहाँ पर टाइप की है। अब देखते हैं एक्सेल कितना समझता है। हम वापस उसी पॉइंट पर जाएंगे, यहाँ प्लस का साइन बनेगा और इसको लेके हमें जितने भी दिन चाहिए उतने दिन हम यहाँ पे ड्रैग करेंगे और सारी स्पेलिंग यहाँ पर आ गई। आप ही देखिए यहाँ पे हमने एक्सेल को बताया था S U N sun M O N month, तो उसने वैसे ही सेम स्टार्टिंग के जो लेटर्स होते हैं डी को, डे को हमने ऐड नहीं किया था यहाँ पर, तो उसने भी किसी भी नाम में डे को ऐड नहीं किया है, लेकिन यहाँ पे हमने पूरा नाम लिखा है। तो देखिए आपने पूरा संडे से लेके मंडे ट्यूसडे फ्राइडे सैटरडे सारा एक्सेल ने एक्सेप्ट कर लिया। आप देखेंगे यहाँ पर ये जो वेडनेसडे और थर्सडे है वो कहाँ जा रहा है, थोड़ा सा बाहर जा रहा है। तो सेम हमने आपको बताया था, हम इस पॉइंटर पर अपने पॉइंटर को लेके जाएंगे इस पॉइंट पे और इससे हम लेफ़्ट बटन से थोड़ा सा ड्रैग करेंगे। लाइन दिख रही है आपको, जितना भी स्पेस यहाँ चाहिए उतने स्पेस पे इसको ड्रैग करके हम एडजस्ट कर लेंगे और हम छोड़ देंगे। ये देखिएगा अब हमारे इसी कॉलम और रो में सारे एडजस्ट हो गए हैं। चलिए अब हम यहाँ पर ये होम होम टैब में जो ये कुछ कीज़ दी हुई हैं इनको समझते हैं। क्योंकि ये बहुत ही बेसिक सी चीज़ है, बहुत सारे लोगों को आता भी होगा, जिन्होंने एम एस वर्ड सीखा होगा उनको आता है, अगर जिनको नहीं भी आता तो बहुत ईजी है। देखिए जैसा नाम है यहाँ पे लिखा हुआ है कट, ठीक है। अब मान लीजिए कि यहाँ पे हमें कोई भी डाटा जो हमें लग रहा है यहाँ नहीं चाहिए था, कहीं और चाहिए था, उसको हम यहाँ से कट करके वहाँ पे ले जाते हैं। उसके लिए क्या करते हैं, मान लीजिए ये डाटा मुझे यहाँ नहीं चाहिए था, कहीं और चाहिए था, इसको यहाँ पे हम सेलेक्ट करते हैं पूरी रो को, ठीक है। वापस से कट पे जाएंगे, कट पे हम लेफ़्ट क्लिक करेंगे। जैसे ही लेफ़्ट क्लिक करते हैं, आपने यहाँ देखा यहाँ से गायब नहीं हुआ, पर यहाँ पे कुछ भी जो लाइन है वो एक्टिवेट हो गई, मतलब यहाँ से ये सेल सारी एक्टिवेट हो चुकी है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, कट करने के बाद जहाँ भी इसको पेस्ट करना है, ज़रूरी नहीं है इसमें जितने भी यहाँ पे रो और कॉलम सेलेक्ट है इतने ही आपको वहाँ पे पेस्ट करने के लिए, मतलब डाटा को दूसरी जगह ले जाने के लिए उतनी ही रो या कॉलम सेलेक्ट करना पड़े। आप किसी भी एक रो या कॉलम को सिलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए हम यहाँ पास में ही कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए। ये वाला हमने सेल एक्टिवेट कर दिया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से कट करके यहाँ लाने के लिए हम वापस यहाँ पे पेस्ट लिखा हुआ है, देखिएगा पेस्ट। इसका शॉर्टकट भी होता है कंट्रोल प्लस भी, लेकिन वो हम सब बाद में बताएंगे और पहले भी हमने पढ़ा है कंट्रोल प्लस भी पेस्ट करने के लिए होता है। पेस्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे पेस्ट आ रहा है, हमने पेस्ट किया। अब देखिएगा ये यहाँ से लेके यहाँ पर ये शिफ्ट हो गया है। सेम इसी तरीके से हम कॉपी करेंगे। किसी भी डाटा को हमें लग रहा है कि सेम डाटा दूसरी जगह पे भी जाना चाहिए, मान लीजिए कि ये डाटा आपको लग रहा है कि दूसरी जगह पे भी जाना चाहिए, हम यहाँ पे माउस को ड्रैग करते हुए सारे डाटा को सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद में वापस से यहाँ पे देखिए कॉपी पे क्लिक करेंगे, लेफ़्ट क्लिक, कॉपी पे क्लिक करते ही ये डाटा यहाँ पे एक्टिवेट हो जाता है। इसकी जो बाउंड्रीज है वो ब्लिंक करने लगती है। अब आपको इसको जहाँ कॉपी करना है, देखिए कट में वो उस जगह से हट के दूसरी जगह पर आ रहा था, पर कॉपी में ऐसा नहीं होगा। कॉपी में जो डाटा यहाँ पर है सेम डाटा ऐसी ही कॉपी इसकी दूसरी जगह पर बन जाएगी। तो ये मान लीजिए इसके बाजू में हमें एक और कॉपी इसकी या सेम डाटा मुझे लिखा हुआ दिखना चाहिए। यहाँ पे करके हमने एक सेल सेलेक्ट की, वापस से यहाँ पर हम पेस्ट पर जाएंगे। ये देखिए पेस्ट पे गए और यहाँ पे हमने पेस्ट बटन को क्लिक किया, सेम डाटा देखिए सेम डाटा यहाँ पर आ गया है। यहाँ पे हमारा थोड़ा सा ये बाहर जाने की कोशिश कर रहा है, हम इसको वैसे ही अपने माउस पॉइंटर से एडजस्ट करके इसको क्लिक कर लेंगे। ठीक है, इस पर डबल क्लिक करने पे ये वापस से डीएक्टिवेट सेल हो जाता है। ये देखिएगा कट और कॉपी बहुत अच्छे से आप समझ गए होंगे। देखिए इसके बाद हम देखते हैं फॉर्मेट पेंटर। फॉर्मेट पेंटर के लिए क्या होता है, अगर मान लीजिए हमने इतना इसका एरिया सिलेक्ट कर लिया, इसको हम थोड़ा सा यहाँ से बोल्ड कर लेते हैं है ना। यहाँ से इसका थोड़ा सा साइज वैसे बड़ा हुआ है, रहने देते हैं इसको। उसके अलावा हम यहाँ पर मान लीजिएगा इसका फ़ॉन्ट भी एरियल ब्लैक कर लेते हैं, है ना। और यहाँ पर हम इसके फ़ॉन्ट कलर भी चेंज कर देते हैं। ये देखिएगा, यहाँ पर हमने इसको इतनी फॉर्मेटिंग कर दी। अब हम चाहते हैं कि सेम ये फॉर्मेटिंग जो हमने इस वाले सेल से ले, इस वाले उसमें किया सिलेक्टेड सेल में, ये सेम यहाँ आ जाए। उसके लिए हमें क्या है, फॉर्मेट पेंटर जो है हमारी बहुत हेल्प करता है। कैसे समझिएगा, इस सेल पे क्लिक करते हैं, उसके बाद में हम ये फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक करते हैं तो जो हमारा माउस होता है वो ब्रश जैसा बन जाता है। अब ये देखिएगा हमारा जो माउस है वो ब्रश जैसा बन गया है। उसके अलावा हम इस सेल पे उसको क्लिक करके लेफ़्ट से हम फुल उसको ड्रैग कर लेंगे। ये देखिएगा सेम फॉर्मेटिंग हमें बिना कोई ज़्यादा मेहनत के यहाँ पर मिल गई। तो यही बस यही काम होता है हमारा फॉर्मेट पेंटर का, और यही हमारा एक्सेल है जो हमारा बहुत सारा टाइम बचाता है। हमें बस थोड़ी सी ट्रिक और हिंट लगानी पड़ती है हमारे एक्सेल में काम करने के लिए, बहुत घंटों का समय कुछ मिनटों में कर देता है। चलिए इसके बाद हम देखते हैं हमारे जो ये टैब बटन है इनमें क्या काम करते हैं। देखिए हम किसी भी सेल को सिलेक्ट करके यहाँ पर ये क्या होता है, हमारा फ़ॉन्ट स्टाइल होता है। किस स्टाइल में अपने फ़ॉन्ट को जानते हैं, जैसे एरिया ब्लैक में हमारा डार्क हो जाएगा, ये देखिए बाकी नॉर्मल है, अगर इसको हम सेलेक्ट करेंगे तो ये डार्क हमारा हो जाएगा। सेम इसी तरीके से हम फ़ॉन्ट का साइज़ बढ़ा सकते हैं, ग्यारह नौ दस ग्यारह बीस, जिस मान लीजिए यहाँ पे बीस ले लेते हैं तो ये हमारा बीस नंबर पे आ जाएगा और फ़ॉन्ट के कंपैरिजन ये बड़ा हो जाता है। यहाँ पर बोल्ड कर लेते हैं, इटैलिक कर लेते हैं, ये थोड़ा सा टेढ़ा आने लगेगा, ये अंडरलाइन कर देते हैं, किसी भी फॉन्ट के नीचे ये अंडरलाइन यहाँ पर लगा देगा। सेम इसे ऐसे ही अब आगे हम देखते हैं, ये हमारा है बॉर्डर का ऑप्शन। ये देखिए यहाँ लिखा आ रहा है बॉटम बॉर्डर, ठीक है। अगर हम इस समय बॉर्डर चाहते हैं, मान लीजिए हमारा सारा डाटा है, जब हम इसको प्रिंट निकालेंगे तो इनमें ये सारा प्लेन पेपर पर लिखा हुआ आएगा और हमें इसे डाटा चाहिए, अगर हमें चाहिए कि इसमें थोड़ा सा अच्छा लिखा हुआ फॉर्मेट करके सुंदर दिखे तो इसमें हम बॉर्डर सेट कर देते हैं। इसमें बॉर्डर में कई तरीके से हम बॉर्डर को सेट कर सकते हैं। ये देखिए बॉर्डर में बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं, लेकिन मुझे तो यहाँ पे ऑल बॉर्डर चाहिए है, तो मैं यहाँ पे ऑल बॉर्डर पर सिलेक्ट कर रही हूँ। जैसे ऑल बॉर्डर सेलेक्ट करते हैं यहाँ पर आप देखिएगा बाकी सब में नहीं, जिसको हमने सेलेक्ट किया है सिर्फ वहाँ पर ये बॉर्डर में आ गया। जब आप हम इसका प्रिंट निकालेंगे तो ये सेम ऐसे ही इसी तरीके से बाहर प्रिंट होके निकलेगा। उसके बाद में हम बात करते हैं यहाँ पर हमारा ये कलर फिल कलर होता है, जिस ये सेल में कलर फिल करते हैं, जितने भी सेल सेलेक्ट करते हैं, मान लीजिए ये हमारे सिलेक्टेड सेल है, ये सारी सिलेक्ट सेल को हमने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया। इसमें हम कलर फिल करेंगे। कलर फिल के लिए हम कोई भी कलर चूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पे येलो कलर लिया, येलो कलर पे क्लिक करेंगे, सारी सेल में येलो कलर हो जाता है। सेम यही है फॉन्ट है हमारा, इसमें फॉन्ट का कलर चेंज होता है। हम जिस कलर का भी फॉन्ट चाहते हैं वो वहाँ से ले सकते हैं। ये देखिएगा, हमारा पहले यहाँ पे रेड था, लेकिन हमने फॉन्ट कलर जैसे ही सिलेक्ट किया ये हमारा ब्लैक हो गया। अब इसके बाद में हम देखते हैं यहाँ पर ये जो है वो अलाइनमेंट दिया हुआ है। हमारे फॉन्ट को कैसे हम किस तरीके से ऊपर नीचे दाएं बाएं ला सकते हैं। देखिए अब इसको समझने के लिए हमें मान लीजिएगा ये हमारा संडे, इसको हमने सेलेक्ट किया, उसके बाद में हमने इसको टॉप, ये टॉप का है, ये हमारे संडे वो थोड़ा सा ऊपर हो गया। इसको थोड़ा सा हम चौड़ा कर देते हैं ताकि आपको बहुत अच्छे से समझ में आए। देखिएगा ये संडे है, संडे सेल को सिलेक्ट किया, यहाँ पे हम अलाइनमेंट पे गए, ये हमारा टॉप पे था, ये हमारा कहाँ आ जाएगा, मिडिल। ये देखिए डाउन। फिर से सेल को एक्टिवेट होते हुए देखिएगा, ये जब हम टॉप पे करेंगे अप, मिडिल, डाउन, और सेम ये ही होता है। ये देखिएगा ये centre, right, left, left, centre, right. किस तरीके से अपने टेक्स्ट को अलाइनमेंट करना चाहते हैं वहाँ पे बार बार क्लिक करके आप इसको चेक करेंगे, आपको बहुत ही आसान तरीके से समझ में आ जाएगा। ये होता है हमारे फॉन्ट को हम कैसे चाहते हैं, इसमें बहुत सारे ऑप्शन आते हैं। देखिए हम इसको क्लॉक वाइज चाहते हैं, टेक्स्ट में चाहते हैं, रोटेट चाहते हैं, रोटेट टेक्स्ट डाउन चाहते हैं, अब कैसे चाहते हैं। जैसे मान लीजिएगा हमारा ये फॉर्मेट हमने सेलेक्ट किया यहाँ पर, ठीक है, इसको हमने जैसे चाहें बार बार करेंगे तो समझ में आ जाएगा। मान लीजिए क्लॉक वाइज चाहिए, ये देखिएगा यहाँ पर ये चेंज हो गया। इसको हम बार बार करके देखेंगे तो हमें बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। वर्टिकल चाहिए, ये चेंजेस सारे इसी सिलेक्टेड सेल में होगा जिसको हमने सिलेक्ट किया हुआ है। वापस से जाएंगे, कुछ नया रोटेट टेक्स्ट अप, ये देखिएगा यहाँ पे चेंज हो गया। अब वापस से हम यहाँ पे जाएंगे टेक्स्ट डाउन, ठीक है। वापस लास्ट वाला होता है हमारा, हम कंट्रोल जेड करके हम वापस से पोजीशन में यहाँ पर आ जाएंगे। कंट्रोल जेड करके हम वापस से किसी भी चीज़ की पोजीशन में आ सकते हैं। ये देखिए कंट्रोल जेड करेंगे, हम वापस से अपनी पोजीशन में आ जाएंगे। वापस से अपनी पोजीशन में आने के बाद लास्ट इसमें जो होता है हम इसको सिलेक्ट करते हैं, ये देखिएगा, इसमें जो लास्ट दिया हुआ है वो है फॉर्मेट, फॉर्मेट सेल। इसको हम अपने तरीके से फॉर्मेट कर सकते हैं। किस तरीके से, ये जो क्लॉक वाइज दिया हुआ है इसको थोड़ा सा आड़ा टेढ़ा करके देखेंगे, ये ओके करेंगे, ये थोड़ा सा हमारा टेढ़ा आ जाएगा। इसी को सिलेक्ट करेंगे हम वापस से, उसके बाद में ये फॉर्मेट सेल में जाएंगे, अलाइनमेंट में मान लीजिए 90 डिग्री में लेके गए हम इसको, ओके करेंगे, ये 90 डिग्री में सारा आ जाएगा। वापस से कंट्रोल जेड करेंगे, हम जिस फॉर्मेट में काम कर रहे थे उसी फॉर्मेट में आ जाएंगे। अब देखिएगा इसके बाजू में लिखा है रैप टेक्स्ट। रैप टेक्स्ट को जैसे ही हम अपना कर्सर लाते हैं तो खुद हमें बता देता है कि क्या काम करता है। ये बता रहा है कि अगर किसी सेल में आपका जो डाटा है वो सेल की लंबाई या चौड़ाई से ज़्यादा होता है तो वो उसको नीचे की साइड शिफ्ट में कर देता है। देखिए समझते हैं हम इसको। मान लीजिए यहाँ पर हमने कोई शब्द लिखा, ठीक है। अब आप देख रहे हैं यहाँ पर स्प्रेड हैप्पीनेस, ये लिखा हमने एक ही सेल में, पर ये कहीं दूसरी सेल में शो कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि ये डाटा इस सेल से ज़्यादा बड़ा हो गया। हम इसको पहले कॉलम को सिलेक्ट करेंगे, पहले सेल को सिलेक्ट करेंगे जहाँ पे हमने डाटा लिखा, और यहाँ पर जो रैप टेक्स्ट है इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए स्प्रेड हैप्पीनेस ऑटोमेटिक ही हमारे उसने शिफ्ट कर दिया। ये रैप टेक्स्ट मतलब होता है डाटा को, टेक्स्ट को वो क्या कर देता है, कवर कर लेता है। अब आगे देखिएगा इसमें बहुत अच्छा है merge and centre. Merge and centre मतलब होता है रो और कॉलम को मर्ज कर देता है, मिला देता है, एक कर देता है। इसको समझने के लिए हम थोड़ा सा नीचे जाएंगे जहाँ पर हमें थोड़ा सा स्पेस दिखे। देखिएगा शिफ्ट के साथ हम अपना एरो बटन का यूज़ करते हैं। यहाँ पर जितना भी मान लीजिए इसको आपको सिलेक्ट करनी है, ये सारी आपने रो और कॉलम सेलेक्ट कर ली है, इसको आपने मर्ज करना है। सबसे पहले हम मर्ज एंड सेंटर पे जाएंगे। मर्ज एंड सेंटर का काम होता है ये मर्ज और सेंटर मर्ज एक कर देगा और जो भी आप टेक्स्ट टाइप करेंगे उसको वो बीचों बीच में ला के खड़ा कर देगा। मर्ज एंड सेंटर पे क्लिक करते से आप कोई भी टाइपिंग करेंगे वो सेंटर से ही स्टार्ट हो गया, सेंटर पे ख़त्म हो जाएगी। देखिएगा ये देखिए सेंटर से स्टार्ट हुई, सेंटर पे कहीं भी आप बाहर क्लिक करेंगे ये सेंटर में ही रहेगी। ठीक इसी तरीके से आगे देखेंगे हम इसके ऑप्शन को। मर्ज अक्रॉस, मर्ज अक्रॉस का मतलब होता है कि जो ये रो को अलग-अलग रखता है, मतलब कॉलम और रो को। अब देखिए आप उदाहरण के द्वारा समझेंगे। मान लीजिए यहाँ पर हमने इसको सिलेक्ट किया है, ये तीन या चार रो है, कॉलम सेलेक्ट कर लिया है हमने। अब यहाँ पर हम इसको मर्ज अक्रॉस पे करेंगे। मर्ज अक्रॉस पे आप देखिएगा ये सारी लाइन उसने अलग-अलग कर दी। इसमें कुछ भी टाइप करेंगे देखिए इस सारी रो उसने अलग अलग बना दी। रो कॉलम को उसने मर्ज किया है, लेकिन उसने सेल को अलग अलग ही रखा है। इसमें हमने क्या किया था कि इसमें पूरा मर्ज हो गया था, लेकिन इसमें उसने क्या किया है, पूरी लाइन अलग है, आपकी हर लाइन में अलग डाटा एंट्री होगी। इसके बाद में अलग ऑप्शन आता है आपका यहाँ पे मर्ज सेल। मर्ज सेल में कोई भी सेल को हम मर्ज कर सकते हैं, बस उसमें फ़र्क इतना होता है मर्ज सेल में और मर्ज एंड सेंटर में। मर्ज एंड सेंटर सेल में जो भी आप डाटा एंट्री करेंगे वो सेंटर में आ जाएगी, लेकिन मर्ज सेल में ऐसा नहीं होता है। मर्ज सेल में सिर्फ और सिर्फ सेल मर्ज होती है, उसमें कहीं भी आप डाटा लिखेंगे तो वो सेंटर में नहीं आएगा। ये देखिएगा मर्ज सेल करते हैं। अब हम यहाँ पे कोई भी डाटा लिखते हैं, ये देखिएगा अगर हम बाहर भी क्लिक करते हैं ना तो ये कहाँ पे आता है, यहीं से स्टार्ट होता है। लेकिन मर्ज और सेंटर में क्या हो रहा था हमारा फ़र्क, ये कहीं से भी लिखे हम सेंटर से स्टार्ट हो रहा था और ये सारा डाटा सेंटर पे ख़त्म हो रहा था, लेकिन मर्ज सेल में ऐसा नहीं हो रहा था। और मर्ज अक्रॉस में तो ऐसा बिल्कुल नहीं हो रहा था, उसमें सारे कॉलम को तो उसने मर्ज किया था लेकिन रो को उसने अलग-अलग रखा था। अब आगे लास्ट है हमारा होता है अनमर्ज सेल। जितनी भी सेल को हमने मर्ज किया होता है उनको वापस से उसी पोजीशन में लाने के लिए अनमर्ज सेल का यूज़ होता है। देखिएगा इस सेल को हमने मर्ज किया था, इसको अनमर्ज करने के लिए हम वापस से इस पर क्लिक करेंगे। जिस सेल को ज-, आ, आपको अनमर्ज करना है उसको सिलेक्ट करेंगे और अनमर्ज पर क्लिक करेंगे, ये वापस से अपने पोजीशन में आ जाएंगे, सारे रो और कॉलम में आ गए। सेम इसी तरीके से हम इसको भी अनमर्ज करेंगे। ये देखिएगा हमारी ये रो और कॉलम जिनको हमने यहाँ पे अक्रॉस अनमर्ज किया, मर्ज किया था, उनको भी हम यहाँ पे अनमर्ज कर लेंगे। हमारी बाकी की सीट वैसी ही है जैसी हमने स्टार्ट की थी। उम्मीद करते आज हमने बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है और आप जब इसको एक या दो बार अपने लैपटॉप पे या पीसी पे जब प्रैक्टिस करेंगे तो आपको बहुत ही आसान लगेगा। आपको अगर मेरी क्लास अच्छी लगी हो तो आप इसे सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं अगली क्लास में। सभी को बहुत सारी खुशियाँ, सभी को बहुत सारा प्रेम और सभी के लिए मेरी तरफ से आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।